हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel Abhipsa education for excellence के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों, जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है भाई कि हमने परीक्षा के खोपड़ी पर छेद करना स्टार्ट कर दिया है, हमने परीक्षा पर अंतिम प्रहार करना स्टार्ट कर दिया है और अंतिम प्रहार के अभी तक आपको तीन वीडियो मैं दे चुका हूँ। फर्स्ट क्लास में हमने तारीख चार में हमने अपने स्ट्रेटेजी पर बात कर लिए थे और पांच तारीख वाले क्लास में हमने एक से लेकर अध्याय चार तक अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात कर ली। साथ ही साथ उसके सोल्यूशन के लिए आपको कहां जाना है, कैसे वीडियो देखना है, सारी चीजों के बारे में मैंने आपको अच्छे से क्लियर करा दी थी। आज की इस क्लास में आज कौन सी तारीख है बच्चों? आज है तारीख छह और तारीख छह के सुबह छह बजे वाले क्लास में अगले दो चैप्टर का आज मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताने वाला हूं। तो बिल्कुल बच्चों आ जाइए, मेरे साथ जुड़ जाइए और आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बच्चों, आज मैं आपको अध्याय पांच और अध्याय छह इन दोनों चैप्टर के सुबह छह बजे वाले क्लास में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताने वाला हूं। तो क्वेश्चन के पिटारा को खोलने से पहले हम कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है जो अध्याय पांच से संबंधित होने वाला है उसके बारे में पढ़ेंगे, फिर हम क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ना चाहेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बात करूंगा यहां पर कुछ कॉन्सेप्ट के बारे में। हम क्वेश्चन पे बाद में आएंगे, पहले कुछ कॉन्सेप्ट को सीख लेते हैं जो कि अध्याय पांच से संबंधित होने वाले हैं। ठीक है, खैर इसके बारे में मैंने आपको यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत भी बताया हुआ है, एक बार और देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने सर। देखो दो तीन प्रकार के ना क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में या फिर दो नंबर के लिए पूछे जा सकते हैं। सर कौन कौन से? देखो देखो बच्चों, मैंने यहां लिखा A B C, A B C, अगर इसका मुझे इसका मुझे मध्यानुपाती निकालना है, क्या निकालना है बच्चों? मध्यानुपाती निकालना है। मैं यहां पर तीन टाइप के आपको क्वेश्चन करा रहा हूं। पहला आपका आएगा मध्यानुपाती का, दूसरा आपका आएगा तृतीयानुपाती का और चौथा मैं आपको चतुर्थानुपाती निकालना सिखाने वाला हूं। सर मध्यानुपाती कैसे निकालते हैं? देखो ए बी सी हमें दिया गया है और इसका हमें मध्यानुपाती पता करना है। कैसे करेंगे? बहुत ईजी होता है, बहुत ज्यादा ईजी होता है। देखो बस इसको आपको अरेंज करके लिखना है। देखो कैसे लिखेंगे, यहां पर मैंने लिखा ए, फिर अनुपात का चिन्ह लगाया, बीच वाले को लिखा, बी को लिखा, फिर समानुपात का चिन्ह लगाना है। ये चार बिंदु आपका क्या कहलाता है? समानुपात का चिन्ह कहलाता है। सर ये दो बिंदु क्या कहलाता है? ये अनुपात का चिन्ह कहलाता है। फिर क्या करेंगे, इसी को एक बार और लिखेंगे, फिर अनुपात का चिन्ह लगाएंगे, फिर ये लास्ट वाले सी को लिख दिए। बिल्कुल ये अरेंज करने आपको आना चाहिए। देखो हम मध्यानुपात बहुत आसानी से पता कर लेंगे। देखो फिर यहां पर क्या होगा, देखो सर हमें पता है कि ना अनुपात का मतलब होता है क्या? बटा। अनुपात का मतलब होता है सर बटा। तो यहां पर अनुपात की जगह मैंने लिखा बटा लिख दिया, तो ये हो गया ए बटा बी। क्या हो चुका बच्चों? ए बटा बी हो चुका। सर समानुपात का मतलब तो होता है बराबर, तो बिल्कुल बराबर चिपका दिया यहां पर। ठीक है, फिर वापस से देखिए यहां पर बी को लिखा, अनुपात का मतलब होता है बटा, फिर नीचे में क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी समझ में आ चुकी है। अब सर अब क्या करेंगे, तो कुछ नहीं करेंगे, आगे सॉल्व करेंगे। कैसे करेंगे, तो बी का गुणा करूंगा मैं बी से, तो सर यहां पर हो जाएगा ये बी स्क्वायर बराबर ए का गुणा होगा सी से, तो यहां पर सर ये हो चुका ए सी। देखो हमें मध्यानुपाती यानी कि बी का मान निकालना था, अभी किसका मान निकला बच्चों, अभी निकला है बी की घात दो, बी स्क्वायर का मान निकला है, ये स्क्वायर एक्स्ट्रा में आया है। जब भी आपको वर्ग को हटाना होता है, स्क्वायर को हटाना होता है, आप दोनों पक्षों में ले लोगे वर्गमूल, दोनों पक्षों में वर्गमूल लेते हैं, तो दोनों पक्षों में वर्गमूल लेंगे तो क्या होगा, यहां का जो आएगा वर्गमूल और ये वर्ग दोनों कैंसिल होता है, तो b बराबर क्या हो जाता है, देखो इस पक्ष में हमने वर्गमूल ले लिया, इस पक्ष में भी मैं वर्गमूल लूंगा, तो यहां पर दो चिन्ह लगता है, प्लस और माइनस। सर ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जब आप वर्ग समीकरण को हल करते हो ना तो उसके दो उत्तर प्राप्त होते हैं, तो यहां पर भी दो उत्तर प्राप्त होते हैं, एक धन चिन्ह वाला और एक ऋण चिन्ह वाला। चूंकि यहां पर हम वर्गमूल ले रहे हैं तो यहां पर यह हो जाएगा ए सी। बिल्कुल ये आपका आंसर होने वाला है कि ए बी सी का मध्यानुपाती क्या हो चुका सर, ये हो चुका plus minus under root A C. देखो अब जरूरी नहीं है कि आपको ये ए बी सी के ही फॉर्म में दिया जाए, कभी कभी क्या होता है इसी की जगह कोई संख्या लिखकर दे दी जाती है। सपोज यहां पर तीन चार पांच लिखा गया होगा और उसका मध्यानुपाती आपको निकालने के लिए कहा जाएगा, आप उसको इजीली निकाल सकते हो। तो इस तरह से मध्यानुपाती निकाल लेते हैं। ठीक है सर, चलो आगे चलिए, अब आगे बढ़ते हैं, कुछ चीजों और के बारे में डिस्कस करते हैं। अब क्या बताने वाला हूं मैं अब आपको, देखो आ जाओ, देखो अब मैं आपको बताने वाला हूं, जैसे कि अगर चलो मैंने यहां पर लिखा, आ, चलो अब मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, क्या बता देता हूं, चतुर्थानुपाती, ठीक है, या फिर तृतीयानुपाती। तृतीयानुपाती कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो चलो मैं यहां पर एक उदाहरण ले रहा हूं, आठ चौदह और यहां पर मैंने लिखा सोलह, आठ चौदह, देखो थोड़ा सा मिस्टेक हो गया यहां पर, आठ चौदह और ये सोलह, आठ चौदह और सोलह का हमें तृतीयानुपाती पता करना है। क्या पता करना है, तृतीयानुपाती पता करना है। चलो ठीक है, खैर ये सारी चीजें मैंने आपको एकदम डिटेलिंग से YouTube सीरीज में जो हमारा मिशन चल रहा था, मिशन 2023, वहां पर क्लियर करा दिया है। एक बार और समझ लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सर आठ चौदह और सोलह का तृतीयानुपाती कैसे निकालेंगे, बहुत ईजी होता है बच्चों, देखो बस इसको आपको अरेंज करके लिखने आना चाहिए। यहां पर पूछा गया तृतीय अनुपाती क्या निकालना है, तृतीय अनुपाती निकालना है। तो बच्चों हम मान लेंगे कि सर आठ चौदह और सोलह का ना तृतीय अनुपाती एक सा है, क्या है, एक सा है। अब इसको अरेंज करके मैं लिखूंगा कैसे, देखो आठ लिखा, फिर अनुपात का चिन्ह लगाया, फिर ये चौदह को लिखा, फिर समानुपात का चिन्ह लगाएंगे, फिर यहां पर मैंने सोलह को लिखा, अब यहां पर अनुपात लगाएंगे। देखिए बच्चों हमने तृतीय अनुपाती को क्या माना था, एक सा, तो यहां पर आप चिपका दो एक सा, सर बिल्कुल एक से चिपका दिए, ठीक है। चलो तो अब क्या होगा, अब क्या होगा, देखो सर हमें पता है कि अनुपात का मतलब तो होता है बटा, तो आठ बटा ये हो जाएगा चौदह बराबर, समानुपात का मतलब क्या होता है सर, बराबर होता है, बिल्कुल सर होता है, ठीक है। फिर ये सोलह है सर, अनुपात का मतलब तो होता है बटा, यहां पर नीचे में आ जाएगा एक से, बिल्कुल सर आ चुका। देखो आठ एक कम आठ और ये आठ दूनी सोलह, दो बार में निपट गया, चौदह का गुणा करेंगे दो से तिर्यक गुणा और एक से का गुणा करूंगा मैं एक से, तो यहां पर एक से बराबर सर चौदह दूनी अट्ठाईस मिल चुका है, यानी कि आठ चौदह और सोलह का तृतीय अनुपाती हमें मिल चुका है अट्ठाईस। ये बच्चों आपका फाइनल आंसर होने वाला है, जो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन या फिर दो नंबर के लिए पूछे जाने के चांसेस बनते हैं। तो इस तरह से मैंने आपको मध्य अनुपाती निकालना सिखा दिया है, तृतीय अनुपाती निकालना भी सिखा दिया है। एक चीज और आता है जिसे हम बोलते हैं चतुर्थानुपाती। क्या बच्चों, चतुर्थानुपाती निकालना सीखेंगे, ठीक है। चलो तो चतुर्थानुपाती निकालने अब मैं आपको नहीं बताने वाला। अब आप कहां जाओगे, अब आप हमारे YouTube series जो बना हुआ प्लेलिस्ट जो मेरी बनी हुई है मिशन 2023 के नाम से कक्षा 10वीं विषय गणित के लिए, वहां पर आप जाकर एकदम डिटेलिंग में पढ़ लेंगे। वहां पर बच्चों मैंने एक नंबर वाले क्वेश्चन के बारे में एकदम अच्छे से बताया हुआ है, और साथ ही साथ मध्य अनुपाती कैसे ज्ञात करते हैं, तृतीय अनुपाती कैसे ज्ञात करते हैं और चतुर्थानुपाती कैसे ज्ञात करते हैं, सारी चीजों को एकदम क्लियर करा दिया है। तो डबल डबल उसी काम को नहीं करेंगे, एक बार मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूं तो मैं अब नहीं पढ़ाऊंगा, फिर भी मैंने दो चीजों को मान यहां पर निकालना सिखा दिया, ठीक है। अब देखो इस अध्याय में आपको कोई भी फॉर्मूला वगैरह यूज नहीं करना होता है, कोई भी फॉर्मूला वगैरह अनुपात एवं समानुपात में आपको देखने के लिए नहीं मिलता है, बस छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है जिसके बारे में मैंने बता दिया। अब हम चलेंगे अपने क्वेश्चन की ओर। अपने क्वेश्चन के पिटारा को मैं खोलने जा रहा हूं और यह खुल चुका आपके क्वेश्चन का पिटारा। यहां पर टोटल मैंने चार ही क्वेश्चन लिखा है। ज्यादातर चांसेस बनते हैं कि यहां से, यहां से बड़े क्वेश्चन पूछे जाते हैं चार नंबर या फिर छह नंबर के लिए, ठीक है। देखिए इस क्लास के, इस अध्याय के आपको सात से ती, तीन से चार वीडियो मिल जाएंगे यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत, जो मैंने एकदम डिटेलिंग से पढ़ाया हुआ है। उसमें आप क्या करेंगे, जो पहला नंबर का वीडियो है और दूसरा नंबर का वीडियो है, इस दोनों को पूरा देखना है। वहां पर मैंने एक नंबर वाले क्वेश्चन पहले पार्ट में और सेकंड पार्ट में मैंने दो नंबर वाले क्वेश्चन के बारे में बताया हुआ है। यहां पर जो मैंने क्वेश्चन लिया हुआ है ना, वे सारे के सारे बड़े क्वेश्चन है जो कि छह नंबर के लिए पूछे जाने के चांसेस बनते हैं। इन क्वेश्चन को भी मैंने यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत करवाया हुआ है, चारों के चारों क्वेश्चन को करवाया हुआ है। वहां पर तो यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत मैंने बहुत सारे क्वेश्चन कराया गया, सबके सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहले आप इन प्रश्नों की तैयारी करेंगे क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर समय मिल जाता है तो यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत जो जो मैंने क्वेश्चन कराया है सभी क्वेश्चन को आपको पढ़ना है, ठीक है बच्चों। पूरा क्वेश्चन पढ़ रहा है, अगर समय नहीं मिलता तो इतने ही क्वेश्चन को पढ़ना, लेकिन लेकिन आपको ध्यान रखना है कि ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन उस क्वेश्चन को भी पढ़ना इंपॉर्टेंट है जो मैंने यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत करवाया हुआ है। अब देखिए बच्चों, यहां पर ना मैं मिशन 2023 के अंतर्गत बस ये वाले क्वेश्चन को नहीं करवाया हूं, इस वाले क्वेश्चन को नहीं कराया हूं। ये वाला जो क्वेश्चन है इसके पहले वाले क्वेश्चन जो प्रश्न क्रमांक 3 है उसी की तरह ही बनता है। तो चलिए इस क्वेश्चन को तो मैंने यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत नहीं करवाया सर, एक बार मैं यहां पर आपको बता देता हूं, ठीक है। चलो कोई दिक्कत नहीं, कर लेंगे। देखो सर प्रश्न क्रमांक 4 क्या कहता है, प्रश्न क्रमांक 3 तक आप देख लेंगे ना, यूट्यूब सीरीज में देख लेंगे। यूट्यूब सीरीज में जो प्लेलिस्ट बना हुआ है कक्षा 10वीं का जो मेरा प्लेलिस्ट है जिसमें 50 वीडियो है, उसमें मैंने अध्याय 5 के आपके टोटल 3 पार्ट में वीडियो अपलोड करवाए हुए हैं, तो उसी क्वेश्चन को जाकर आपको देख लेना है। अगर आप नहीं देख पा रहे वीडियो तो मैं आपको इसका सोल्यूशन आपको हैंड रिटर्न प्रोवाइड करा दूंगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारी चीजें मिल जाएगी, वहां से भी आप उसको प्रिंट आउट करके पीडीएफ के फॉर्म में या फिर मोबाइल से भी आप देखकर अच्छे से पढ़ सकते हो, ठीक है। चलो तो सर क्वेश्चन नंबर 4 क्या कहता है कि यदि ए और सी का मध्यानुपाती बी हो तो के के नियम से सिद्ध कीजिए कि A square plus B square upon A B is equal to A C plus B. बच्चों ये प्रूफ कर कर दिखाना है, ठीक है। चलो कोई दिक्कत नहीं, कर देंगे सर, आ जाओ, देखो आ जाओ। तो इसको कैसे लिखें, कैसे इसको सॉल्व करें कि पूरा में पूरा नंबर मिले। बिल्कुल यहां पर अपनी कॉपी के साइड में लिखो हल। सर हल लिख दिया, अब क्या करेंगे। देखिए बच्चों यहां पर क्या दिया गया था कि सर ए और सी का मध्यानुपाती ना बी है, ए और सी का मध्यानुपाती बी है। तो देख क्या रहा है बच्चों, लिखेंगे इसको कैसे लिखेंगे, देखो कैसे लिखेंगे सर कि बोला गया था कि चूंकि ए और सी का, ए और सी का, ए और सी का मध्यानुपाती क्या था, बी था, मध्यानुपाती, ठीक है, मध्य अनुपाती मैंने शॉर्ट में लिख दिया, क्या है बच्चों, बी है, क्या है, बी है। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी हमें समझ में आ चुकी है। पहला लाइन, पहले लाइन में क्या किया हमने, जो दिया उसी बात को लिखा, ठीक है। चलो सर ए और सी का मध्यानुपाती है, मतलब कि मध्यानुपाती के बारे में मैंने अभी आपको कॉन्सेप्ट सिखाया हुआ था। क्या किए थे कि ए और बी, यहां पर क्या बोला था, ए और सी का बोल दिया गया है, तो इसको लिखेंगे कैसे, अरेंज करके कैसे लिखोगे। देखो सर ये हो जाएगा ए अनुपात बी, क्योंकि मध्यानुपाती बोला गया ना, फिर समानुपात का चिन्ह लगाएंगे, यहां पर फिर लिखेंगे बी, फिर यहां पर लिखेगा अनुपात में सी। बिल्कुल इस प्रकार से आपको अरेंज करने इसको आना चाहिए। बिल्कुल सर कर लेंगे। अब देखो अब आगे इसको क्या सॉल्व करेंगे सर, हमें पता है कि अनुपात का मतलब तो होता है बटा, बिल्कुल बटा चिपका। सर समानुपात का मतलब होता है बराबर, ये हो जाएगा बी बटा सी। अब बोला कि के के नियम से हमें सिद्ध करना है, तो बराबर के बाद मैं मान लेता हूं के, माना मैंने लिख दिया के, के हमने मान लिया है। बिल्कुल सर यहां तक कि हमें कहानी समझ में आ चुकी है। अब क्या करेंगे देखो, अब देखिए बच्चों यहां पर जो के है ना वो पहले वाले भिन्न का भी मान है और दूसरे वाले भी भिन्न का मान है, तो इसको मैं क्या करूंगा अगली लाइन में अलग अलग कर दूंगा। सर कैसे अलग अलग कर दोगे, देखो कोई सिंपल, एकदम सिंपल सी बात है।
सर ये हो जाएगा ए बटा बी बराबर, ए बटा बी बराबर ये हो चुका के, फिर उसी तरह से सर ये बी बटा सी बराबर ये हो जाएगा के। अब आगे देखो मैं ए का मान निकालने वाला हूं, सर ए का मान कैसे निकलेगा, तो के के नीचे में कुछ नहीं मतलब कि एक रहता है और एक का मैं तिर्यक गुणा करूंगा ए के साथ तो सर ए ही मिलेगा बराबर, बी का गुणा करेंगे के के साथ तो सर हमें मिल चुका बी के। बोलो यहां तक की कहानी क्लियर है सर? बिल्कुल अच्छे से क्लियर है। अब देखो चलिए आ जाइए उसी प्रकार से अब यहां पर ना बच्चों अब किसका मान निकाल लो सर, बी का मान निकाल लेते हैं। तो बी बराबर क्या हो जाएगा सर, बी बराबर ना मुझे लग रहा है कि सी गुणा के हो जाएगा, यानी कि सी के हो चुका। क्या हो चुका सर, सी के हो चुका। बिल्कुल सर यहां तक की भी कहानी समझ में है। अब देखो यहां पर थोड़ा सा ध्यान रखना है कि सर बी का मान तो है सी के और यहां पर ए बराबर क्या है, बी के है, तो इस बी की जगह मैं इस बी के मान को रख सकता हूं क्या सर, बिल्कुल रख सकते हो, रख दो। तो ए बराबर, ए बराबर क्या हो जाएगा, देखो बी का मान क्या है, सी के है और यहां पर ऑलरेडी एक और के है, तो के और के का गुणा करेंगे तो सर ये हो जाएगा सी के स्क्वायर। सी कहां से आया बच्चों, क्योंकि बी का मान हमने यहां पर रख दिया है, बी का मान तो चेंज नहीं होगा सर, बी का मान क्या रहेगा, बी बराबर सी के ही रहेगा। बिल्कुल इसको बॉक्स में पैक कर लो, कैसे कर लो, बॉक्स में पैक कर लो, ठीक है। चलो आ जाओ, देखो देखो अच्छे से लिखना ना, एकदम अच्छे से राइटिंग बना के लिखना है ये, ठीक है। सर हमने ए और ये बी का तो मान निकाल दिया, अब इसके मान को हम करेंगे क्या, तो एक बार क्वेश्चन में चलिए और देखिए क्या बोला गया कि हमें इतना बराबर इतना सिद्ध करना है। तो अगर बच्चों पूरा में पूरा नंबर लेना है, पांच में पांच आपको नंबर लेना है, तो आप क्या करोगे, जो सिद्ध करना है उस बात को एक बार आप यहां पर लिखोगे, मेंशन करोगे। तो देखो साइड में लिखो सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, ठीक है, सिद्ध करना है। चलिए तो क्या सिद्ध करना है उसको हम लिखेंगे एक बार। सर हमें सिद्ध करना है कि ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर अपॉन में क्या है, अपॉन में है सर ये ए बी बराबर बराबर। सर यहां पर ना ए प्लस सी है और बटे में ये बी है। बिल्कुल जो सिद्ध करना उसको मैंने यहां पर अच्छे से चिपका कर लिख दिया। कोई दिक्कत है क्या बच्चों यहां तक? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए सर, अच्छे से आपने हर चीजों को क्लियर करा दिया। ठीक, अब देखो अब क्या करेंगे आगे, मैं इस साइड आपको सॉल्व करके बताता हूं। पहले ही मैं यहां पर एक लाइन बना लेता हूं, ठीक है, लाइन बन चुका सर, ठीक है, आ जाओ आ जाओ। देखो सर आपके इसको क्या हल कर सकते हैं, आगे क्या हल कर सकते हैं, तो इसको सिद्ध करने के लिए ना पहले मैं लेफ्ट हैंड साइड को हल कर लेता हूं। तो लेफ्ट हैंड साइड या फिर बायां पक्ष बराबर, ठीक है, बायां पक्ष को मैं पहले सॉल्व करूंगा, ठीक है। ये हो जाएगा सर ए स्क्वायर प्लस का सर हमें दिया गया बी स्क्वायर और डिवाइड में क्या दिया, ए बी दिया गया है। सर ए और बी का मान तो हमें पता है, चिपका दूं क्या, बिल्कुल चिपका दो, देख क्या रहा हूं, चिपकाओ चिपकाओ, तो बराबर देखो सर ए स्क्वायर, ए का मान, ए का मान यहाँ पर सी के स्क्वायर है और यहाँ पर ए स्क्वायर का मान निकालना है, तो इसका ए का स्क्वायर करना है तो सी का क्या हो जाएगा सर, यहाँ पर ये हो जाएगा स्क्वायर। बिल्कुल मैंने लिख दिया सी स्क्वायर, कैसे आया बता दिया, क्योंकि यहाँ पर वर्ग है तो इसका भी वर्ग कर देंगे। सर यहाँ पर के स्क्वायर ऑलरेडी है, फिर इसका वर्ग भी करेंगे तो के की घात चार हो जाएगा, के की घात सर यहाँ पर चार हो जाएगा, बिल्कुल सर के की घात चार हो चुका, plus B square. Sir B का मान तो सी के है ना, तो बी स्क्वायर का मान निकालना है, यानी कि सी के का वर्ग करेंगे तो सर ये हो जाएगा सी वर्ग इंटू के वर्ग हो जाएगा बट में। देखो सर ये ए बी दिया गया है, सर ए बी का मान चिपका दें क्या, बिल्कुल चिपकाओ। सर यहाँ पर ए का मान ना सी के स्क्वायर दिया है, तो सर ये हो चुका सी के स्क्वायर, फिर गुणा में है ना, ए और बी गुणा में है, तो बी, सर बी का मान क्या है, सी के है, तो इंटू करो और यहां पर लिखो सी के, बिल्कुल सर सी के लिख दिया। अब आगे देखो दूसरे क्लास लिखता हूं, ठीक है, आ जाओ आ जाओ। देखो सर क्या कर सकते हैं यहां पर, देखो कुछ नहीं करेंगे, आगे सॉल्व करेंगे। यहां पर देखो बच्चों सी स्क्वायर दिख रहा है, यहां पर भी सी स्क्वायर दिख रहा है, दोनों जगह से सी स्क्वायर कॉमन निकाला। यहां पर के स्क्वायर, यहां पर भी के स्क्वायर है, यहां पर के की घात चार है ना, तो मैं के स्क्वायर को निकाल रहा हूं कॉमन, के की घात चार था, के स्क्वायर कॉमन निकला, अभी भी के स्क्वायर बचा हुआ है, प्लस यहां पर ये दोनों चीजें कॉमन निकल चुके हैं, तो इसकी जगह बच जाएगा सर वन, क्या बच जाएगा, वन बच जाएगा। बटा में देखो अब बटे में क्या आ जाएगा सर, यहां पर नहीं ये ऐसा हो जाएगा, सी का गुणा होगा सी से तो सी स्क्वायर हो जाएगा, के स्क्वायर का गुणा करेंगे के से तो सर ये के की घात में लग जाएगा तीन, क्या लग चुका, के की घात में लग चुका सर तीन। सर सी स्क्वायर से सी स्क्वायर निपटा सकते हैं क्या, बिल्कुल निपटा दो। सर यहां पर ना, यहां पर के स्क्वायर है और यहां पर घात में तीन है, तो यहां पर दो के निकल निपट चुके, तो सर यहां पर हमें मिला हुआ के स्क्वायर प्लस वन, नीचे में एक के बचा हुआ है, के स्क्वायर कैंसिल हुआ था, अभी भी के बचा हुआ है। सर हमें लेफ्ट हैंड साइड का मान मिल चुका है कि sir K square plus one divided by K मिल चुका है। बिल्कुल इसको कर लो बॉक्स में पैक, आ जाओ आ जाओ कर लो, कहां गया बॉक्स, हाँ ये बॉक्स, चलो बड़े आराम से इसको बॉक्स में पैक कर लेते हैं, ये जबरदस्त तरीके से, मजा आ गया। ये देखो तो सर अभी हमने लेफ्ट हैंड साइड को लेकर हल किया तो ये आया है। अब एक बार मैं क्या करूंगा, राइट हैंड साइड को लेकर सॉल्व करूंगा और यही आने वाला है। तो इस तरह से लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड हो जाएगा। चलो आगे इसको इस साइड सॉल्व करता हूं, आ जाओ देख लो, आ जाओ। तो अब हम हल करने वाले हैं राइट हैंड साइड को। तो राइट हैंड साइड दायां पक्ष बराबर, सर यहां पर यह दिया गया है कि a प्लस सी डिवाइड में क्या दिया गया, b दिया गया है। चलो मैं आगे इसका मान यहीं पर रख देता हूं। देखो a का मान, a का मान हमने निकाला हुआ c के स्क्वायर, तो यहां पर यह हो जाएगा c के स्क्वायर प्लस सर सी का मान तो कुछ भी नहीं है, तो कुछ भी नहीं है तो बस यहाँ पर क्या लिखोगे, सी बस लिखोगे, क्योंकि सी का मान तो दिया ही नहीं गया था। सर बी का मान ना यहाँ पर दिया गया है, सी के दिया गया है, सर सी के चिपका दे क्या, बिल्कुल चिपका दो। अब आगे देखो, चलिए सर आगे इसको क्या हल कर सकते हैं, यहाँ पर सी दिख रहा है, यहाँ पर भी सी दिख रहा है, दोनों जगह से सी को कॉमन निकाला, अभी भी यहाँ पर के स्क्वायर बचा हुआ है, जब सी को कॉमन निकाले तो यहाँ पर कुछ नहीं बचा, मतलब कि धन का एक अभी भी बचा हुआ है, बटे में सर यहाँ पर आ जाएगा सी के। सर सी और सी को निपटा दूं क्या, ऊपर और नीचे को बिल्कुल निपटा दो सर, तो हमें मिला राइट हैंड साइड बराबर, राइट हैंड साइड बराबर क्या मिल चुका, के स्क्वायर प्लस वन और डिवाइड में मिल चुका है के। अब आप देख पा रहे होंगे कि लेफ्ट हैंड साइड और ये राइट हैंड साइड दोनों बराबर आ चुके हैं, दोनों क्या आ चुके हैं, दोनों बच्चों बराबर आ चुके हैं। तो लास्ट लाइन में अब क्या लिखोगे आप, क्योंकि सिद्ध तो आपने कर दिया, तो लिखेगा कैसे, तो यहां पर लिखना आपको अतः, अतः करके, बिल्कुल ये लाइन लिखना बहुत ज्यादा जरूरी है, अतः लेफ्ट हैंड साइड बराबर सर ये है ना राइट हैंड साइड के बराबर है, यही सिद्ध करना था, यही सिद्ध करना था, लास्ट लाइन में लिख लो, यही सिद्ध करना था, यही सिद्ध करना था, ठीक है। चलो बाकी क्वेश्चन को मैंने यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत बताकर रखा हुआ है, वहां पर आप जाकर बिल्कुल बच्चों देख लेना है, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने वाला हूं, नोट्स भी देने वाला हूं, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि इस क्वेश्चन को मैंने यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत नहीं करवाया हुआ था, मैं साइड हट चुका हूं, बिल्कुल इसको स्क्रीनशॉट लेकर इसको पढ़ लेना है, ठीक है। छह नंबर के लिए पूछे जाने के चांसेस बनते हैं ऐसे क्वेश्चन का। चलिए ठीक है बच्चों, बाकी प्रश्नों को आप इजीली सॉल्व कर सकते हो, मैं इसको यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत कराया हुआ हूं। ये कौन सा है, ये सर अध्याय पांच का है, अनुपात एवं समानुपात का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इतने को पहले पढ़ेंगे, अगर समय बच जाएगा तो यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत जो मैंने क्वेश्चन करवाए हुए हैं उन सभी क्वेश्चन को भी आपको तैयारी कर लेना। चलिए अब हम बढ़ना चाहेंगे अपने अध्याय नंबर छह की ओर, और अध्याय छह के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पिटारा खोलने से पहले मैं कुछ आपको बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में बताने वाला हूं, ठीक है। कुछ कॉन्सेप्ट के बारे में आपको बताने वाला हूं जो कि अध्याय छह निर्देशांक ज्यामिति के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए हमें हमारी बहुत ज्यादा हेल्प करने वाली है। देखिए बच्चों, निर्देशांक ज्यामिति से चार नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। दो जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके ऑब्जेक्टिव होते हैं और एक जो प्रश्न आता है वो दो नंबर के लिए आता है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कहां से आता है, चलो इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। इसको भी मैंने यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत बतवाया हुआ है, आप जाकर वहां से भी देख सकते हैं। यूट्यूब सीरीज में मैंने हर चीजों को बताया हुआ है, एक बार चलो और पढ़ लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं सर, शॉर्ट में करूंगा इस बार, शॉर्ट में करूंगा, ठीक है। तो यहां पर हम पहले क्या करते हैं सर, एक क्षैतिज रेखा लेते हैं। क्या किया बच्चों, मैंने समतल पर एक क्षैतिज रेखा बना दी। क्या बना दिए सर, क्षैतिज रेखा बना दिए। अब इसी के, इसी के लंबवत हम क्या करते हैं, एक ऊर्ध्वाधर रेखा बनाते हैं। सर यहां पर मैंने एक ऊर्ध्वाधर रेखा बना दी है, बिल्कुल स्केल की सहायता से आपको ये लाइन खींच लेना, ठीक है बच्चों। अब देखो अब क्या करेंगे, देखो अब क्या करेंगे, चूंकि ये रेखा है, रेखा है तो सब साइड हमें यहां पर लगाना पड़ेगा एरो का निशान। क्या लगा दिए सर? एरो का निशान लगा दिए। मैं बता रहा हूं कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कहां से आने वाला, यहीं से आता है। तो बच्चों सबसे पहले हमने यहां पर एक क्षैतिज रेखा लिया भैया, फिर हमने इसी के लंबवत हमने क्या किया सर, एक हमने ले लिया हुआ है ऊर्ध्वाधर रेखा। तो यहां से सर एक बात हमें अच्छे से समझ में आती है कि ये क्षैतिज रेखा और ये एक ऊर्ध्वाधर रेखा दोनों के कटान बिंदु हमें यहां पर मिला है और दोनों के कटान बिंदु को हम ओ से प्रदर्शित करते हैं, जिसे, जिसे हम बच्चों क्या नाम देते हैं, मूल बिंदु कहते हैं। ठीक है, मूल बिंदु कहते हैं। ठीक है, यहां पर मैं लिखूंगा इसको क्या कहते हैं, मूल बिंदु कहते हैं। याद रख लेना है, यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत भी मैंने हर चीज एकदम डिटेलिंग से बताया हुआ है कि क्षैतिज रेखा और ऊर्ध्वाधर रेखा दोनों के कटान बिंदु को हम क्या कहते हैं, मूल बिंदु कहते हैं, जिसे हम ओ से प्रदर्शित करते हैं, english में ओरिजिन जिसे कहा जाता है। और मूल बिंदु का जो निर्देशांक होता है बच्चों वो जीरो जीरो होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक नंबर के लिए कि सर मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है, तो ये क्या होता है सर, जीरो जीरो होता है। बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी क्लियर। अब देखो कुछ और बातें हैं जिसका जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। सर यहां पर जो मूल बिंदु है ना, यानी कि केंद्र है, केंद्र से अगर मैं इस साइड आगे बढ़ूंगा तो जितने भी मुझे संख्याएं मिलती है ना, वे सभी के सभी धनात्मक संख्याएं मिलती है। कैसी संख्या मिलती है? धनात्मक संख्या मिलती है। और इस अक्ष को हम कहते हैं एक्स अक्ष। क्या कहते हैं बच्चों? एक्स अक्ष कहते हैं सर। बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी भी समझ में आ चुकी है। अब देखो सर, ये जो मूल बिंदु है ना, मूल बिंदु से अगर मैं इस साइड चलता हूं, इस साइड लेफ्ट हैंड साइड की ओर आगे बढ़ूंगा तो जितने भी संख्याएं हमें मिलते हैं वो ऋणात्मक संख्याएं मिलते हैं। कैसे मिलते हैं बच्चों? ऋणात्मक संख्याएं सर मिलते हैं। और इसको हम कहते हैं एक्स डैश अक्ष। क्या कहते हैं सर? इसको बोलते हैं एक्स डैश अक्ष बोला जाता है। बिल्कुल एक्स डैश अक्ष बोला जाता है। चलो ठीक है, यहां तक कि सर कहानी समझ में आ चुकी। अब देखो सर, ये जो मूल बिंदु है ना, इसके ऊपर साइड हम आगे की ओर जाएंगे तो जितने भी संख्या वापस से हमें मिलने वाली है वो कैसी होंगी सर? धनात्मक संख्या हमें मिलने वाली है, धनात्मक संख्या में मिलने वाली है। और इसे हम कहते हैं वाई अक्ष। क्या कहते हैं बच्चों? वाई अक्ष कहते हैं। ध्यान रखना, इसी ग्राफ का यूज आप अपने चैप्टर नंबर सेवन पर भी करते हो, जहां पर आप आलेख के क्वेश्चन को सॉल्व करते हो, इसी ग्राफ को आप बनाकर करते हो। ठीक है बच्चों, चलिए तो सर यहां पर वाई अक्ष को भी समझ लिया। अब ये केंद्र है, केंद्र से अगर हम नीचे की ओर बढ़ते हैं तो जितनी भी संख्या हमें मिलती है अब की बार क्या मिलने वाली है सर? ऋणात्मक संख्या मिलने वाली है। और इसे हम बोलते हैं वाई डैश अक्ष। क्या बोलते हैं बच्चों? वाई डैश अक्ष बोलते हैं। ठीक है सर, यहां तक की कहानी हमने समझ लिया। अब देखो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कैसे प्रश्न आते हैं, चलो अब इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। देखो क्या होता है बच्चों, आपको एक बिंदु दिया जाता है। चलो मान लो कि आपको एक बिंदु दिया गया ए। क्या बिंदु दिया गया सर? ए दिया गया, जिसका निर्देशांक दिया गया है दो और तीन। क्या दिया गया बच्चों? दो और तीन दिया गया है। ठीक है, मैं एकदम डिटेलिंग में बात नहीं करूंगा, अगर एकदम डिटेल में पढ़ना है तो यूट्यूब सीरीज वाले वीडियो को आपको देखना पड़ेगा। ठीक, चलो सर यहां से एक बात समझ में आ रही है कि जो बिंदु दिया गया है ना ए, इसका निर्देशांक क्या है, दो और तीन है। यहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट बात बच्चों क्या कि जो दो है ना, ये जो दो है वो एक्स अक्ष का निर्देशांक कहलाता है। यहां से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि इसमें दिए गए बिंदु में एक्स अक्ष का निर्देशांक क्या होता है, तो पहला वाला जो लिखा हुआ है वो एक्स अक्ष का निर्देशांक होता है। सर जो दूसरा वाला लिखा है उसको क्या कहेंगे, तो इसको हम बोलते हैं वाई अक्ष का निर्देशांक। क्या बोलते हैं बच्चों, वाई अक्ष का निर्देशांक कहा जाता है। बिल्कुल सर यहां पर हमने इसको समझ लिया है, यहीं से आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट होता है। देखो एक क्वेश्चन और क्या बोलेगा कि जो बिंदु दिया गया है ए जिसका निर्देशांक है दो और तीन, इसको ग्राफ पर प्रदर्शित कीजिए और बताइए कि यह कौन से चतुर्थांश में स्थित होता है। तो बच्चों पहली बात तो आपको चतुर्थांश पता होना चाहिए, ठीक है। ये जो आपको चार बराबर बराबर भाग दिख रहे हैं ना, इसी को हम चतुर्थांश कहते हैं, ठीक है। देखो यहां पर मैं सबका नाम लिख देता हूं कि कौन सा कौन सा चतुर्थांश है। देखो ये वाला हमारा होता है प्रथम चतुर्थांश, क्या है बच्चों, ये है सर प्रथम चतुर्थांश है। ये वाला हमारा होता है द्वितीय चतुर्थांश, ठीक है, ये है द्वितीय चतुर्थांश, ठीक है सर। चलो सर इसको हम बोलेंगे तृतीय चतुर्थांश। क्या बोलेंगे सर, इसको हमने बोल दिया तृतीय चतुर्थांश। अब ये लास्ट वाला जो भाग बच चुका है इसको हम बोलते हैं चतुर्थ चतुर्थांश। क्या बोलते हैं सर, चतुर्थ चतुर्थांश बोलते हैं। हमें एक बिंदु दिया गया, जरूरी नहीं है कि यही बिंदु आपको दे, मैं बस आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं, ठीक है, कैसे इसका स्थिति का हम निर्धारण करते हैं। सर यहां पर बिंदु दिया गया ए जिसका निर्देशांक है दो और तीन, और हमें पता है कि दो जो है ना वो क्या है, एक अक्ष का निर्देशांक है। और मुझे एक बात बता दो बच्चों कि यहां पर जो दो लिखा है वो धन का दो है कि ऋण का दो है, तो आप लोग कहोगे सर कि ये धन का दो है, क्योंकि धन का चिन्ह यहां पर लिखा नहीं गया है, जनरली हम धन के चिन्ह को लिखते नहीं है। तो दो कहां पर आएगा, चलिए तो सर यहां पर आया दो, कहां पर आया सर, यहां पर आ चुका दो। दो मैंने इस साइड क्यों लिया, इसी साइड क्यों लिया है, क्योंकि ये एक अक्ष का है और ये धन का दो है। अगर मैं यहां लेता तो ये ऋण का दो हो जाता। हमें बिंदु का निर्देशांक क्या दिया सर, दो दिया था, तो यहां पर आ चुका दो। फिर यहां पर तीन जो है वो धन में है कि ऋण में सर, सर ये है ना, ये आपका किसमें है, धन में है, तो यहां पर आ चुका ये तीन। अब क्या करेंगे, दोनों को आगे की ओर ऐसे मिलाते हैं। देखो इसको आगे की ओर ऐसे बढ़ाएंगे, और बढ़ाते कैसे हैं, तो मैंने जो तीन है उसको मैंने एक अक्ष के समांतर बढ़ाया हुआ है, एक अक्ष के समांतर हमने आगे की ओर बढ़ाया है। अब दो को भी हम, दो को भी हम ऐसे आगे की ओर बढ़ाएंगे तो किसके अक्ष के समांतर सर, वाई अक्ष के समांतर आगे की ओर बढ़ाते हैं। तो देखो एकदम सीधी लाइन बनने वाली है, आपको स्केल से मिला लेना इसको, एकदम स्केल से आपको एकदम सीधी लाइन प्राप्त होने वाली है। ये यहां पर हमें बिंदु मिला ए जिसका निर्देशांक दिया गया सर दो और तीन, और आपको बताना है कि सर ये कौन से चतुर्थांश में है। सर ये दिख रहा है कि प्रथम चतुर्थांश में है। कौन से बच्चों, प्रथम चतुर्थांश में स्थित है। कभी कभी क्या होता है, बिंदु को अब बदल देगा। देखो बिंदु को कैसे बदलेगा, देखो बिंदु ए ही है, ठीक है, इसके निर्देशांक को बदल दिया, ऋण दो और तीन लिख लिया। अब की बात देखो, फटाफट देखो, ऋण दो दिया है यानी कि ए एक अक्ष का है, अब की बार ऋण दो दिया है तो यहां पर आ चुके हम ऋण दो पर। फिर क्या दिया बच्चों, फिर दिया है सर तीन दिया है तो तीन यहां पर आ चुका है। यहां पर क्यों आया, क्योंकि ये वाई अक्ष का निर्देशांक है और ये धन का। अगर इसी की जगह ऋण तीन होता तो हम यहां पर इधर पहुंच जाते, क्योंकि ये ऋणात्मक वाले में आती। तो ये यहां पर आया, दोनों को आगे की ओर हम फिर से ऐसा बढ़ाने वाले हैं। ये मैं इसको ऐसा बढ़ा दिया, इसको भी मैं ऐसे डॉटेड लाइन से आगे की ओर बढ़ाएंगे तो मुझे इन दोनों का कटान बिंदु देखो यहां पर मिल चुका है, जिसका नाम है ए, ठीक है, इसका निर्देशांक सर ये हो जाएगा ऋण दो और तीन। तो इस प्रकार से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके लिए आते हैं एग्जाम में। I hope ये ग्राफ से संबंधित आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहा होगा। और एकदम डिटेलिंग में पढ़ना है तो यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत जाइए, वहां पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, अध्याय छह का वीडियो को खोलिए, वहां पर मैं आपको दो वीडियो दिया हुआ हूं। फर्स्ट वीडियो में हमने बेसिक कॉन्सेप्ट को और साथ ही साथ एक नंबर वाले क्वेश्चन के बारे में बात किया हुआ है। सेकंड वीडियो में मैंने दो नंबर वाले प्रश्नों के बारे में चर्चा किया हुआ था, ठीक है। अब चलिए कुछ फॉर्मूला इस अध्याय में यूज होते हैं उसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। और ये हमारा फॉर्मूले का पिटारा खुल चुका है जो कि मैंने पहले से लिख कर रखा हुआ है। अगर हर एक चीज को यहीं पर लिखूंगा तो बच्चों बहुत टाइम चला जाएगा, टाइम की बचत कर रहे हैं। आ जाओ देखो, तो महत्वपूर्ण सूत्र करके मैंने तीन सूत्र लिखवाए हुए हैं। ये जो तीनों सूत्र है ना, इन तीनों सूत्रों की सहायता से आप दो नंबर वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हो। मात्र तीन क्वेश्चन, सॉरी तीन आपके यहां पर मैंने सूत्र लिखे हैं और आपके दो नंबर वाले प्रश्न सॉल्व हो जाएंगे। सर दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकालने का फॉर्मूला होता है under root x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square होता है। कैसे निकालना है, कैसे गणना करते हैं, सारी चीजें मैंने यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत करा दी है, वहां पर आप जाकर बिल्कुल अच्छे से पढ़ सकते हैं। सर ढाल या प्रवणता m बराबर y two minus y one upon x two minus x one होता है, इसको भी मैंने वहां पर यूट्यूब सीरीज में बताया हुआ मिशन 2023 में। सर रेखा का समीकरण क्या होता है, y बराबर एम एक्स प्लस सी। एक बार इसी क्वेश्चन को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के रूप में पूछ लिया गया था कि रेखा का समीकरण होता है y बराबर एम एक्स प्लस सी, ये आपका सही जवाब होने वाला है, जहां m क्या है, ढाल या फिर प्रवणता है, और c क्या है, y अक्ष से अंतःखंड है। तो ये तीन फॉर्मूला, ये आपके तीन फॉर्मूला और आपके दो नंबर वाले क्वेश्चन आपके पूरे सही हो जाएंगे। चलो इसको मैं बॉक्स में अच्छे से पैक कर देता हूं, देखो ये ठीक है। इन तीनों फॉर्मूले से संबंधित अब मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं अध्याय छह के, जो कि यहां पर ये पिटारा खुल चुका है, देख लो। ये कौन से अध्याय का है, तो सर ये अध्याय छह का है। कौन सा बच्चों, अध्याय छह आपका निर्देशांक ज्यामिति का है, जहां से आपको दो प्रकार के प्रश्न पूछते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और आपके एक आता है जो कि दो नंबर के लिए आता है। तो ये जो क्वेश्चन है वो आपके दो नंबर के लिए है, और जो मैंने आपको कुछ कॉन्सेप्ट बताया था यहाँ पर ग्राफ से संबंधित, यहां से आपको दो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बच्चों आज की इस क्लास में तारीख छह वाली क्लास में मैंने आपको सुबह के छह बजे फिर से अध्याय पांच और अध्याय छह के अगले दो चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को दे डाला हूं।
फिर मैं अब आपको शाम के चार बजे, शाम के चार बजे फिर से मिलने वाला हूं, जहां पर मैं आपको अब अगले दो चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताने वाला हूं। तब तक के लिए आप क्या करेंगे, अभी जो मैंने अध्याय पांच और अध्याय छह के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बताया है, इसको बच्चों एकदम तैयारी कर लेना, एकदम तैयारी कर लेना है। अगर किसी भी तरह के आपके मन में डाउट आ रहे होंगे, कोई भी शंका आपके दिमाग में चल रहे होंगे, तो बिल्कुल बच्चों उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर पूछ लेना है, मैं हर संभव प्रयास करूंगा उसका आंसर देने के लिए। ठीक है बच्चों, तो चलिए अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।